हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि ibps clerk prelims का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए आपकी क्या Strategy होनी चाहिए, किन बातों का आपको ध्यान में रखना चाहिए प्रेजेंट सिनारियो को देखते हुए। बहुत सारे लोग मुझसे इस वीडियो की डिमांड कर रहे थे, तो मैंने सोचा आपके लिए ये वीडियो लेके आता हूँ। अभी तो काफ़ी कम दिन बचे हुए हैं क्लर्क एग्ज़ाम में होने के लिए, लेकिन आप अभी प्रैक्टिस में हैं, एग्ज़ाम आपके लगातार हो रहे हैं, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने आप को थोड़ा सा मेंटेन करके रखिए। यहाँ पे हम सबसे पहले एग्ज़ाम पैटर्न की बात करते हैं कि कैसा आपका एग्ज़ाम होने वाला है। यहाँ भी आपसे तीन सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक तो होगा आपका Reasoning, जहाँ से आपको 35 क्वेश्चंस आएंगे और वो आपके 35 नंबर के क्वेश्चंस होंगे। ये आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं और ये आपके मार्क्स हैं कि टोटल मार्क्स कितने होंगे उसमें। तो यहाँ पे देखें न्यूमेरिकल एबिलिटी से भी वही है, 35 क्वेश्चंस होंगे और आपके 35 नंबर के होंगे। इंग्लिश से आपके 30 क्वेश्चंस होंगे जो कि 30 नंबर के होंगे। टोटल देखा जाएगा आपका 100 नंबर का पेपर होगा और टाइमिंग आपके लिए रहेगी एक घंटे का यहाँ पे पीरियड रहेगा, मतलब 60 मिनट में आपके लिए 100 क्वेश्चंस मौजूद होंगे करने के लिए। तो ये आपको देखना होगा कि इसको आप कैसे मैनेज कर पाते हैं। चलिए सबसे पहले इंग्लिश से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा आपके लिए परेशानी यहीं से पैदा होती है। तो सबसे पहले तो आपके 10 नंबर के क्वेश्चन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से हो सकते हैं। अगर यहाँ पे आपसे 10 नंबर के क्वेश्चंस नहीं पूछे गए तो यहाँ से आपको 8 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। फिर आपका जो क्लोज टेस्ट जो यहाँ पे 5 नंबर का मैंने लिखा हुआ है वो 2 नंबर यहाँ पे आके जोड़ेंगे और ये 7 नंबर का पूछा जाएगा। मतलब इन दोनों को मिला करके आपको 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, ये बात तय है। ठीक है, तो ये आपको निकालने हैं। और जो भी यहाँ पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होगा वो तो आपका लेंदी होता ही होता है, जैसे हर बार आपका निकलता है, और आपका इकॉनमी या इसी सब पे बेस्ड होता है। और आपका जो क्लोज टेस्ट होगा वो आपके लिए ईजी हो सकता है, जिसको आप ईजिली कर पाएंगे। 5 क्वेश्चंस को बहुत ज़्यादा यहाँ पे कठिनाई आपको नहीं होगी। फिर बात करें अगर नेक्स्ट, तो यहाँ पे सेंटेंस इंप्रूवमेंट और स्पॉटिंग एरर से मिला करके आपको 10 क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, या फिर आपके केवल स्पॉटिंग एरर से मिला के आपके 10 क्वेश्चंस यहाँ से निकल सकते हैं। तो जैसा पिछली बार आया था, पिछली बार तो आपका डिवाइड होके आया था, सेंटेंस इंप्रूवमेंट से 5 क्वेश्चन थे और स्पॉटिंग एरर से 5 क्वेश्चंस थे। इंप्रूवमेंट आप समझते हैं कि आपको पूरा का पूरा लाइन लिखा होगा, ठीक है, उसमें कुछ पार्ट उसका बोल्ड होगा और उस उसके ऑप्शंस आपको दिए रहेंगे ए बी सी डी करके कि यहाँ पे जो बोल्ड में लिखा गया है क्या वो एकदम करेक्ट है, अगर उसमें कोई गलती है तो उसे और किस तरीके से लिखा जाएगा। तो वो पूरा का पूरा आपको यहाँ पे ए बी सी डी करके ऑप्शन लिखा रहता है। तो वो भी आपका समझ सकते हैं स्पॉटिंग एरर का ही पार्ट है, क्योंकि आपको अगर पता नहीं है यहाँ पे कुछ एरर है तो आप दूर नहीं कर पाएंगे। तो स्पॉटिंग एरर से 5 नंबर के क्वेश्चन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट से 5 नंबर के क्वेश्चन मिला के 10 नंबर के क्वेश्चन आपके यहाँ से आ सकते हैं, या फिर अगर एक ही पूछेगा तो इसी में से आपके 10 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर आखिरी में बात करें तो पैरा जंबल से आपके 5 नंबर के क्वेश्चंस आने की संभावना है, वो तो फिक्स ही है कि आपका 5 नंबर आएगा। और ये जो आपका सेक्शन होगा ये आपका मॉडरेट हो सकता है, क्योंकि ये आपका जो आरआरबी क्लर्क का एग्ज़ाम है उससे थोड़ा सा लेवल ऊपर होगा। ध्यान रखिएगा, आरआरबी क्लर्क लेवल के पेपर्स तो नहीं आएंगे, लेकिन आपके बहुत ज़्यादा कठिन में नहीं होंगे, ये आपके थोड़े से इससे समझ सकते हैं पाँच या दस परसेंट थोड़ा सा टफ हो सकता है ibps clerk का पेपर। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से करना होगा कि यहाँ पे आपको देखना होगा एक्यूरेसी आपकी कितनी बैठती है, मतलब नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा अटेम्प्ट करने पे आप ध्यान देते हैं और उसके बाद अपनी एक्यूरेसी को गड़बड़ करके बैठते हैं। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है सौ में से आप करके आते हैं साठ सत्तर, लेकिन एक्यूरेसी उसमें आपकी नहीं रहती तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो सबसे पहले आप अगर करना स्टार्ट करेंगे तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सबसे पहले आप क्लोज टेस्ट करिए। यहाँ से जो पाँच सात नंबर होते हैं एकदम आपको फटाफट मिल जाते हैं और यहाँ पे ज़्यादा आपको टेंशन भी नहीं होती है। फिर उसके बाद आपको करना है तो आप पैराजम्बल्स पे आ जाइए, यहाँ से इजी क्वेश्चंस बनेंगे, आप बहुत आसानी से फाइंड कर पाएंगे कि एक के बाद दूसरा कौन सा सेंटेंस यहाँ पे लगा हुआ है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको हिंट देखने को मिलेंगे अगर आप पांच सेंटेंस यहाँ पे पढ़ लेते हैं और उसके बाद देखेंगे आप आसानी से इसको मैनेज कर सकते हैं। तो क्लोज टेस्ट और यहाँ आप पैराजम्बल्स के बाद आप जा सकते हैं स्पॉटिंग एरर्स पे या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट, जो भी आपको ठीक लगता हो दोनों में से किसी एक पे जा सकते हैं और वहाँ से क्वेश्चन कर सकते हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की अगर आपकी आदत नहीं है तो आपको कहूँगा सबसे लास्ट में इसे अटेम्प्ट करिएगा। और इस पर मैंने आज एक वीडियो भी अपलोड किया हुआ है जिसको आप देखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में जो आपके दस नंबर के क्वेश्चन आते हैं इनको आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। हालांकि एक दिन की बात नहीं है वो कि आप अभी से देखेंगे और पंद्रह दिन में आप इंप्रूव कर लेंगे, लेकिन कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट तो आप में ज़रूर आ जाएगी। ठीक है, तो ये आप वीडियो देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। लॉन्ग टर्म का फ़ायदा है, सिर्फ शॉर्ट टर्म का फ़ायदा नहीं, बहुत ज़्यादा ये फ़ायदा आपको देगा वीडियो। तो अगर आपने अभी तक इसकी तैयारी नहीं की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की, तो इसे आप सबसे आखिरी में ही अटेम्प्ट करेंगे, जिससे आपका जो ना तो समय ज़्यादा ख़राब हो, ना तो यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन लेने की बात हो। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। आगे चलें हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पे। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पे आपके पाँच नंबर, ये इस नंबर सीरीज के आपके फिक्स ही होंगे और ये आपकी ईजी आएगी, मतलब पाँच के पांचों क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई भी डिफिकल्ट यहाँ पे पार्ट नहीं होने वाला है। इसी तरह आपका सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन को मिला करके ये दस क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपके दस क्वेश्चंस सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन को मिला करके पूछे जाएंगे आपके, जैसा पिछली बार भी ऐसा आया था। और ये आपका ईजी होता है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, ईजिली आप इन, इनको भी निकाल सकते हैं। Data Interpretation से जैसे इस बार पूछा जा रहा है, पिछली बार भी आपका एक सेट ही पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में, तो इस बार भी संभावना है कि एक सेट ही पूछा जाएगा। पांच क्वेश्चंस होंगे, ईजी हो सकता है इन टर्म्स ऑफ समझने में, कैलकुलेटिव हो सकता है, थोड़ा लेंदी हो सकता है अगर वो टेबुलर ग्राफ वगैरह दे देगा तो। ये ध्यान रखिएगा, एक ही आपका ग्राफ आने वाला है, कोई भी डबल ग्राफ या मिक्स्ड ग्राफ करके ऐसा कोई क्वेश्चन यहाँ से बनेगा नहीं, तो इसको आप इजीली कर पाएंगे या Data Interpretation का पार्ट बहुत आसान होगा आपके लिए। बाकी जो बचता है वो पंद्रह नंबर का आपका मिसलेनियस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मिसलेनियस क्वेश्चंस में आपके time and work, profit and loss, time distance और आपके मिक्सचर एलिगेशन, मेंसुरेशन, ये सारे आपके पार्ट पूछे जाएंगे। तो इनमें से आपको जो जो बहुत एकदम कॉन्फिडेंस हो उनको आप इजीली कर पाएंगे। जैसे Time And Work आप कर सकते हैं ईजिली, आप मेंसुरेशन को कर सकते हैं अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो, टाइम एंड डिस्टेंस को कर सकते हैं, एकदम सेट क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ से मिक्सचर और एलिगेशन कर सकते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस कर सकते हैं, और आप रेशियो प्रपोर्शंस के क्वेश्चन कर सकते हैं। मतलब एक एक सारे क्वेश्चंस होंगे, आप इनको आसानी से कर सकते हैं। कोई भी डिफिकल्ट यहाँ पे आपको लगेगा नहीं क्वेश्चन कि आपको करने में यहाँ पे कठिनाई हो रही है। बात केवल आपकी होती है टाइम मैनेजमेंट की। आपके पास 60 मिनट का यहाँ पे टाइम होता है जिसको आपको डिवाइड करना होता है तीन सेक्शंस में। तो आप सबसे पहले खुद से पूछिए कि आपका कौन सा सेक्शन मजबूत है। हमको पता होता है कि हमको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ज़्यादा आता है या फिर इंग्लिश ज़्यादा आता है या फिर Reasoning ज़्यादा आता है। तीनों में से आपको जो सबसे, जैसे अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे अगर करने में कोई पार्ट सबसे अच्छा लगता है तो वो होता है मेरे लिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। तो मैं वहाँ से स्टार्ट करूंगा करना क्वेश्चंस को क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से, तो वहाँ से स्टार्ट करूंगा। उसके बाद आऊँगा Reasoning पर, सबसे आखिरी में जाता हूँ मैं इंग्लिश पे। ठीक है, इन दोनों में अच्छा अटैम्प्ट करने के बाद मैं इंग्लिश पे आ जाता हूँ, जिससे मैं इतना तो अटैम्प्ट कर ही लूँ कि यहाँ का cut off मेरा निकल जाए, उसमें कोई दिक्कत की बात ना हो। तो इस तरीके से आप खुद भी देखिए, अगर आपकी इंग्लिश मजबूत है तो वहीं से शुरुआत करिए। शुरुआत में अगर आपने, जैसे मुझे इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती या बहुत कमज़ोर हूँ मैं इंग्लिश में, और मैंने शुरुआत कर ली इंग्लिश से, आपको पता है कि शुरुआत के जो 10-15 मिनट होते हैं कितनी तेज़ी से कम होते हैं, पता भी नहीं चलता है। और मैं इस 10-15 मिनट में इंग्लिश करूं भी और ज़्यादा से ज़्यादा मैं यहाँ पे 5 से 7 क्वेश्चंस कर पाऊँ तो क्या होगा कि 10 मिनट भी मेरे 15 मिनट चलेगा और 5-7 क्वेश्चन हो पाए, अब डिप्रेशन में पहुँचने की कंडीशन हो जाएगी। बाकी बचे हैं 45 मिनट, बाकी और सारे क्वेश्चन भी करने हैं, तो कैसे करेंगे? तो अपने आप को डिप्रेशन से अगर बचाना है, एग्जाम के समय जो आपका रूम का फियर होता है, दिमाग पर जो सवार होता है टाइम का, उससे बचाना है तो आपको जो सबसे पहले आ रहा हो, जो सबसे ज़्यादा आपको पसंद हो करने में, जो सबसे ज़्यादा आपको आता हो, उसी से शुरुआत करिए। चाहे वो Reasoning हो सकता है, चाहे वो आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, चाहे इंग्लिश, तीनों में जो सबसे ज़्यादा आता हो वहीं से आप शुरुआत करिए। जिससे आपका होगा क्या कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मुझे बहुत आता है तो ये आपके 35 क्वेश्चंस आएंगे और इन 35 क्वेश्चंस में 25 क्वेश्चंस अगर मैंने कर लिए, ये पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन मैंने अगर 20 मिनट में कर लिए तो मैं बहुत कॉन्फिडेंस से भर जाऊंगा कि ये 25 क्वेश्चंस किए हैं और इसमें से कम से कम आपके 24 क्वेश्चंस तो सही होने हैं। तो बहुत कॉन्फिडेंस आ जाता है कि अब आगे मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी। Reasoning में मैं आ जाऊँ, Reasoning में आके भी मैं 20 क्वेश्चंस अगर कर लेता हूँ, बाकी के यहाँ पे देखिए अगर आगे के 20 मिनट में 20 क्वेश्चंस कर लेता हूँ तो मेरे टोटल हो जाते हैं 45 क्वेश्चंस यहाँ पे हो जाते हैं। फिर मैं इंग्लिश पे चलाऊँ, जितना मुझे आता है 10-15 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन कम से कम कर लूँ सेफ जोन में रहने के लिए, तो टोटल मेरे 60 नंबर के अटेम्प्ट हो जाते हैं बहुत आसानी के साथ। तो इसी तरह आपको भी फॉलो करना होगा कि आप पहले से ही सोच के रखिए, एग्जाम टाइम में पहुंच के मत सोचिए कि पहले पूरा पेपर देखिए उसके बाद सोचिए कौन सा करना है। पहले से सोच के रखिए कि आपको सबसे पहले कौन सा करना है, उसके बाद कौन सा करना है, फिर कौन सा करना है, और उसी क्रम में आगे बढ़िए, उसमें कोई हेजिटेशन नहीं होनी चाहिए। और सेक्शन वाइज आपको कैसे करना है, जैसे सबसे पहले आपको नंबर सीरीज करनी चाहिए, फिर अप्रॉक्सीमेशंस करने चाहिए, उसके बाद Data Interpretation, मतलब ये आपके 5 10 15 20 मार्क्स तो एकदम फिक्स वाले ही यहाँ से निकल जाते हैं। मिसलेनियस से अगर आपने 5 क्वेश्चन या 7 क्वेश्चन ही कर लिए तो आपके बोनस की तरह हो गए। 27 क्वेश्चन आप कर सकते हैं 20 से 25 मिनट के अंदर।
ठीक है, इसी हिसाब से अपने टाइम को बांटिए। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपको पता है यहाँ पे टाइम लगना है, तो आप यहाँ पे 20 मिनट कम से कम लेके रखिए और आप 20 मिनट ही आप अपने लेके रखिए Reasoning में, और 15 मिनट आप लेकर के रखिए अपने इंग्लिश सेक्शन के लिए। तो यहाँ पे 20 20 आपका कितना हो गया, 40, 40 और 15 55, और 5 मिनट का जो समय होता है आपको लगेगा ही लगेगा, इधर उधर आपका जो 5 मिनट शुरुआत का और अंत का निकल जाता है वो आपको पता नहीं चलेगा। तो इस हिसाब से अपनी तैयारी को रखिए जिससे आपका जो एग्ज़ाम हो ईजिली निकल जाए। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा यहाँ पे कैसे आपको फॉलो करना होगा टाइम मैनेजमेंट को। अगर ये समझ में आया है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, Reasoning पे पहुँचते हैं। Reasoning में आपके इनइक्वलिटी से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, 5 नंबर के कर लेंगे आप। Syllogism से 5 क्वेश्चंस आएंगे वो भी कर लेंगे। यहाँ पे कोई भी डिफिकल्टी का लेवल नहीं होता है, ना तो आपसे बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इनइक्वलिटी और Syllogism में not equal to वाले ये सारे केस तो आपके नहीं पूछे जाते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। 5 नंबर के आपके डायरेक्शन और ब्लड रिलेशन से क्वेश्चंस आएंगे, तो इनको भी आप कर सकते हैं ईजिली। यहाँ पे आपसे कोडेड ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन पूछने की संभावनाएं बहुत कम दिखती हैं मुझे। फिर आ जाते हैं फोर्थ पार्ट पे, ये आपका होता है सिटिंग अरेंजमेंट। इसमें आपके 2 सेट पूछे जा सकते हैं। पिछली बार 2 सेट पूछा गया था सिटिंग अरेंजमेंट से, तो मैं कहता हूँ कि इस बार भी अगर 2 सेट पूछे गए तो 10 नंबर के क्वेश्चन ये हो जाएंगे और ये आपके सिंगल फेसिंग ही हो रहेंगे आपके, या तो इनसाइड या तो आउटसाइड। लेकिन अगर यहाँ से एक सेट आता है, मान लीजिए यहाँ से एक सेट आता है, तो एक जो आपका सेट होगा 5 नंबर का वो आपका कहाँ पे चला जाएगा, आपका फ्लोर बेस्ड पजल जो होती है वहाँ पे आपका वो शिफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पे चाहे 2 सेट पूछे चाहे फ्लोर बेस्ड पजल पूछे, दोनों ही आप कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आपका लीनियर अरेंजमेंट में फिक्स होगा 5 नंबर का, ये क्वेश्चन होगा, ईजी होगा, इसको भी आप कर पाएंगे। और बाकी के जो बच्चे हैं वो 5 क्वेश्चंस आपके निकल सकते हैं अल्फ़ाबेटिकल सीरीज से या इधर उधर के कोई और क्वेश्चंस आपके निकल सकते हैं जहाँ से आप बना सकते हैं। तो अगर मैं कहूँ इसमें क्रम की बात, तो आप इनइक्वलिटी, Syllogism, डायरेक्शन और ब्लड रिलेशन को आप तीनों फटाफट कर लीजिए। 15 क्वेश्चंस तो ये आपके पक्के हो जाएंगे 10 मिनट के अंदर ही 15 क्वेश्चन करके आप पा सकते हैं, इसमें एक भी नंबर आपके कटने नहीं है। फिर आप आ जाइए लीनियर अरेंजमेंट, कभी कभी आपका सिंपल होता है तो इसको आप कर लीजिए, तो यहाँ से 20 क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं। उसके बाद आप देखिए कि आपके लिए सर्कुलर अरेंजमेंट ज़्यादा आपका आसान पड़ रहा है या फिर फ्लोर बेस्ड। जो 5 मिनट का टाइम मैंने आपको निकाला हुआ था वो आपका यही सब खर्च होगा थोड़ा सा कंपैरिजन करने में। तो देख लीजिए आपको क्या करना है। 20 नंबर तो आपने यहाँ से निकाल ही लिए हैं, अब 5 नंबर कम से कम और यहाँ से निकाल लीजिए तो आपके लिए बहुत ही अच्छी पोजीशन ये बना देगा एग्जाम में। तो यहाँ पे मैं जो बात कर रहा हूँ 15 20 ये सारे 100% एक्यूरेसी के साथ बात कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें कोई गलती होने की संभावना नहीं है। इसमें भी अगर आप गलती कर रहे हैं, ये इनइक्वलिटी के जो क्वेश्चन आएंगे 5 क्वेश्चन एकदम ईजी, अगर इसमें भी आप गलती कर रहे हैं, क्वेश्चन रॉन्ग कर रहे हैं, फिर आप सोचिए आप खुद कहाँ स्टैंड होते हैं। तो इसमें तो कोई गलती की संभावना है ही नहीं। प्रैक्टिस बस अपनी बना के रखिए, एकदम अपने आप को फुल फॉर्म में रखिए, एकदम छोड़िए नहीं। कुछ लोग तो ऐसे होता है एग्जाम दे के आप तो चलो एक दिन रेस्ट करते हैं, फिर उसके बाद कल से पढ़ाई करेंगे। कल और कुछ नहीं, आज से एकदम पढ़ाई अपनी जारी रखिए, चाहे आज एग्जाम हो चाहे ना हो, आप अपने आप को एकदम तैयार रखिए। तो यहाँ पे मैंने आपसे डिस्कस किए तीनों पार्ट, Reasoning, इंग्लिश और आपकी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड।
तो यहाँ पे आपके लिए सेफ स्कोर क्या हो सकता है, मतलब ऐसे पहले से ही cut off की भविष्यवाणी करना गलत होता है। सेफ स्कोर आपका क्या हो सकता है ये तो हम सब बता सकते हैं। इंग्लिश में कम से कम आप पंद्रह अटेम्प्ट करके आइए, मैथ में कम से कम आप पच्चीस से ऊपर अटेम्प्ट करके आइए, बहुत ईजी पेपर होगा मैथ के लिए भी। और इसी तरह अगर मैं Reasoning में कहूँ तो आप कम से कम पच्चीस नंबर से ऊपर अटेम्प्ट करके आइए, तो सिक्सटी फाइव आप कम से कम अटेम्प्ट करके यहाँ पे आइए तो अपने आप को बहुत सेफ जोन में आप पाएंगे। और यहाँ पे अगर आप खुद को और टाइम को बहुत अच्छे से मैनेज कर पाएंगे तो कर भी लेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं कर पाएंगे। बहुत सारे लोग करते हैं और आप भी उसमें से एक बन सकते हैं, क्योंकि सारे लोग इंसान हैं और आप भी इंसान ही हैं, तो आप भी इसको कर सकते हैं। तो इसको करने का प्रयास करिए, अभी से अपने गोल को सेट करिए। मॉक टेस्ट वगैरह अगर दे रहे हैं तो मॉक टेस्ट वगैरह दे रहे हैं तो कभी भी मॉक टेस्ट का जो रिजल्ट आता है उससे आप निराश नहीं हुआ करिए, क्योंकि जो मॉक टेस्ट बनाए जाते हैं वो आपके जो रेगुलर एग्ज़ाम होते हैं उससे हाई लेवल के होते हैं। ये बात आप ध्यान रखिएगा कि आप कोई भी मॉक टेस्ट देते हैं तो उसमें अगर क्लर्क का भी आप एग्ज़ाम देंगे तो उसमें पीओ वाले क्वेश्चन भी उसमें डाल के ही रखते हैं, तो उसको देख करके उसका रिजल्ट आप अपने आप को कभी भी हताश मत लाइएगा। बस ये देखिएगा कि आप कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट उसमें करते ज़रूर रहिए, ठीक है। और देखिए एक मॉक टेस्ट देखिए आपने कौन कौन से सेक्शन में कितना किया, कहाँ पे कमी रह गई, उसको नोट करते रहिए, अगली बार उसको और इम्प्रूव करिए, फिर आगे मॉक टेस्ट दीजिए। केवल मॉक टेस्ट देते जाना मतलब आज मैं बैठ गया एक घंटे दिया, कल बैठ गया एक घंटे दिया, एनालाइज अगर मैं नहीं कर रहा हूँ कि मेरी गलतियाँ कहाँ पे हैं, क्या कुछ मुझे सुधार करना चाहिए, फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो एनालाइज करिए, जितनी बार मॉक टेस्ट दीजिए, कहाँ पे गलती रह गई, क्या आपको नहीं आ रहा था, कहाँ पे आपको ध्यान देना चाहिए, एकदम प्रॉपर स्ट्रेटजी बना के रखिए। देखिए आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो आप मुझे कंप्लेन कर सकते हैं कि सब कुछ करने के बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा। पंद्रह दिन का समय है, काफ़ी समय है, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस बनी है, बीच में कोई ब्रेक नहीं था दो चार महीने का कि पंद्रह दिन के पहले हम कैसे कर लेंगे। सब कुछ आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, बस अब फोकस आपको अपना शिफ्ट करना है इन सारी चीज़ों पे, और ख़ास तौर पे टाइम मैनेजमेंट पे आपको फोकस अपना बना के रखना होगा। अपने साथ एक स्टॉप वॉच रखिए, घड़ी रखिए, या फिर मोबाइल में लगा के रखिए कि आप एक घंटे में टोटल कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हैं। ओके, फिर आप देखिए कि आप अपने आप में कितना इंप्रूवमेंट ला पाएंगे केवल पंद्रह दिनों के अंदर ही, जब आपके एग्जाम होने वाले हैं तब। तो ये Strategy आपको कैसे लगी मुझे आप कमेंट करके बताइएगा कि Strategy आपको पसंद आई कि नहीं आई। और अगर ये आपके एग्जाम में कुछ काम आती है, जैसे मैंने पहले ही बताया है, तो आप मुझे वो भी कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये काम आता है कि नहीं आता है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़रूर शेयर करिए, उनको भी बताइए टाइम मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं। देखिए कुछ लोग हमारे यहाँ पे मौजूद होते हैं जो कंपटीशन कम करने की कोशिश करते हैं, मतलब वो चाहते हैं मेरा सिलेक्शन हो, मेरे दोस्त का सिलेक्शन ना हो। तो ऐसे में क्या होता है, उनका खुद का भी सिलेक्शन नहीं होता है। आप कंपटीशन को कम करने की बजाय कंपटीशन को बढ़ाने पर ध्यान दीजिए, ताकि आप अपनी इंप्रूवमेंट पे ध्यान दें। आपका सिलेक्शन हो और साथ-साथ आपके दोस्त का भी सिलेक्शन हो। आपका सिलेक्शन हो गया, आप खुश हैं, आपका दोस्त दुखी है, तो आप समाज में निगेटिविटी फैलाने के बजाय पॉजिटिविटी फैलाइए, तो ज़्यादा हम कंस्ट्रक्टिव अपना समाज बना सकते हैं। तो आपका भी सिलेक्शन हो, आपके दोस्त का भी सिलेक्शन हो, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको भी खुशी होगी, खुशियाँ आप शेयर कर पाएंगे सबके साथ।
तो इसीलिए कहता हूँ कि आप वीडियो को शेयर करिए, सबके साथ पहुँचाइए कि सबको पता चले कैसे करना है। जिसको पसंद आएगा वो फॉलो करेगा और जिसको नहीं पसंद आएगा वो नहीं फॉलो करेगा, फिर वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की जो वीडियोज़ हैं आपको मिलती रहेंगी और आपकी जो प्रिपरेशन है वो और अच्छी होती रहेगी और आपके सिलेक्शन के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.